गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 16 CENGAGE की बुक का, जिसमें क्वेश्चन में कहा गया है a ray of light is incident along vector one upon root two i cap minus one upon root two j cap plus k on plane mirror placed in X Y plane. Normal incidence point is along Z axis. तो देखिए बच्चों, यहाँ पर जो हमें जो बताया गया है कि एक मान लीजिए एक्स और वाई एक प्लेन है और उस एक्स वाई प्लेन में जेड एक्सिस उन दोनों के परपेंडिकुलर होगा। ठीक है बच्चों, ये जेड एक्सिस है, ये एक्स है, ये वाई प्लेन है, तीनों ही एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं। क्वेश्चन में कहा गया है कि एक रे इंसिडेंट होती है जो कि एक्स वाई प्लेन मिरर पर है, यानी कि ये जो है, जो प्लेन मिरर हमारा है, इस पर एक मिरर रखा हुआ है और उस पर इंसिडेंट होती है और वहाँ नॉर्मल जो है वो नॉर्मल आप 90 डिग्री पे जेड एक्सेस के लॉन्ग है, यानी कि जो नॉर्मल ऐसा है वो जेड एक्सेस के लॉन्ग है। तो अगर मान लीजिए कोई रे हमारी यहाँ से इंसिडेंट होती है तो उतने ही एंगल से वो रिफ्लेक्ट भी हो जाएगी, जाहिर सी बात है, उतने ही एंगल से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। हमें बताना ये है, क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा सही ऑप्शन है। तो देखिए जेड एक्सेस अगर ये है तो इसको भी जेड एक्सेस माना जा सकता है, जो नॉर्मल हमने ड्रॉ किया है। तो हम ये पहले देखें कि जेड एक्सेस से कितना एंगल बना रही है। वैसे तो इसको हम आई और आर लेंगे, जितना आई एंगल होगा उतना ही आर एंगल होगा, क्योंकि ये एक लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है। तो सबसे पहले हम देखें कि <clears throat> जो जेड एक्सेस से ये रे हमारी जो इंसिडेंट हो रही है वो कितना एंगल झुकी हुई है। तो हम जैसे फार्मूला लिखते हैं cos gamma is equal to A Z upon magnitude of A vector. तो देखिए यहाँ ए जेड की वैल्यू तो वन दे रखी है, तो ए जेड तो हमारा वन हो गया, और magnitude of A one by root two का one by two minus one by root two का स्क्वायर वन बाई टू और वन का स्क्वायर वन, तो कॉस गामा। अब देखिए बच्चों यहाँ पर ये वैल्यू पूरी कितनी हो रही है, टू, क्योंकि वो हाफ हाफ मिलके वन और ये टू टू, तो one by root two cos gamma. अब देखिए one by root two cos किस में होता है, फोर्टी फाइव डिग्री पे होता है, तो गामा की वैल्यू कितनी आ गई, फोर्टी फाइव। ये गामा यही वाला आई है, क्योंकि ये जेड एक्सेस है ना, जेड एक्सेस जो एंगल बन रहा है, तो यानी आई ही गामा है और, और जो आई होगा वही आर होगा, यानी कि 45 डिग्री का एंगल बनेगा। तो हमारा ऑप्शन जो दे रखा है angle of incidence is 45 degree, ये ऑप्शन हमारा सही है, क्योंकि जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है वो 45 डिग्री है। ओके बच्चों, गुड बाय।